स्रिकिस किंधाकांड सर्ग चार मारा मोटा भाईने आजे सुग्रिणी मित्रता मांग भी पड़ेशे आटलू कहता लक्ष्मणना नेत्रो आसो थी भराई आवया अने आखो लाल थाई के इते जोईने चतुर हन्माने तेनने सांत्वन आपता कहिऊं के है लक्ष्मण तमे खेद करो नहीं आजेतो तमारा जिवा महा पुरूषो ना दर्शन करीने सुग्रिव भग्यशाड़ी बनचे तमे सामे चालीने अही तेने दर्शन आपवाने पधार्या चो तेतो तेना धन्य भग्यश गणाई सूर्या पुत्र सुग्रिव पन राज्यती ब्रश्ण थाईनो चे तेना मोट्या भाय वाली थे तेने काड़ीं हुक्यो चे औने तेमनी पत्ति बढ़ातकारे पुतानी स्त्रीव बनावी चे वाली नी साथे वेर ठवाती सुग्रिव पण बंद मा भटकी रहो चे, तेने तमारा जेवा बढ़वान पुरुषो नी सखत जरूर छे, जो तमे तेने मदद करशो, तो सुग्रिव पण तमारी सीताने शोद माटे तपास करवा मा अवश्य मदद करशे, जो तमे आपने जेवी तेनी मदतनी जरूर छे, तेवी जहने पन आपनी मदतनी जरूर छे, तेनू बोलवू यथार्ण छे, तेमा कोई कपट जिवू जणातू नती, बन्ने भायों सुग्रिव पासे जवाने तैयार खया, आथी हनुमाने रामनी आगनालाई, पोतानू तपस्वीनू रूप त्यागी दिदू, औने मुडवानर सुरूप धारण करिली दू, बन्ने भायोंने पोतानी पीठुप पर वैसाडया, औने पर्वत पर चडवाला गया, श्री रामना दर्शन थवाती, तेना आनंदनो पा नहतो, निर्वन बुद्धिवालो, औने मोटा पराक्रम करनारो, वायो पुत्र हनुमान रघुकोणना बन्ने कुमारोंने पोताना खबा पर वैसाडवाती धन्य बनी गयो, औने पर्वत पर जड़ती चडवाला गयो, हनुमान जीना जन्मनी रहस्यमाई कथा चे, ते पुत्र, केशरी सूत, शंकर शुवत, आथी केमना जन्मनी कथा जानवी जरूरी छे, शीव पुराण मा एवी कथा चे, के बगवान विष्टोनों मोहीनी स्वरूप जुवा माटे, बगवान संकर विष्टोवासे गया, ते स्वरूपना दर्शन कराववा प्रार्थना क विष्टो ए मायाराची ने पोतानू अती दीप्य मोहीनी स्वरूप बतावियो, आथी शंकर मोहवस थाई, काम पेडित थाई, व्याकूर थाई गया, अने मोहीनी निपाचर दोड़्या, ते समय तेन्नू वीजियस खलित थाई गयो, शप्तर्शियो ए तेने पांदड़ केश्री साथे परणावी, हती पन लांबो समय थयो छता पुत्र थतो नहतो, शप्तर्शियो ए तेन्ने शंकर जेवो पुत्र आपयो, तेती तेवो प्रसन न थया, हनुमान ज्यारे नाना बालाग हता, तेयरे तेमने सूरियाने फोड़ जाणी ने खावा मांगियो, ते ज तेवो ने ए तेमने वर्दान आपया, मातानी आगनाती हनुमाने सूरिया पासे जैने शगडी विद्ध्याव प्राप्त करी हती, आम तेवो रुद्र ना अवतार रूफ हता, आथी तेने शंकर शुवन पन कहवाई छे, सकंध पुराण मां वैश्णाव खंड मां एवी क रका छे, कि अंजना आने केसरी सुमेरू परवतपर रहतावाता, तेम तेने संतान सूख नह अथू, आथी अंजना ए वर्द तब कर्या, आन एक वार तेमने तिया मातां गुमुनी आवेआ, तेमने अंजना ए पुत्र प्रापतिनों उपाय पुचयो, मातां गुमुनी ए जणावियो कि तमों व्रुषभा चड़ परवत पर जई वायोदेवनी उबासना करो ते तमने महा बोल शाड़ी औने अजे कुत्राप्षे व्रुषभा चड़ परवत पर जई अंजना ये तो बादरियो आथी वायोदेव प्रसन खया तेने अंजनाना सतित्वनों बंग कर जयाविना अव्यक्त रुपे मांचिक संकल्पद्वारा अंजनाने आलिंगन करी पुत्र आप्यो आ अंजना देवीनों कुत्र अंजने वायू जिवो महा बढ़वान खयो तेथी वायू कुत्र कहवायो हन्मान जीना जन्मानिक था रामायन माती मढेचे अयोध्याना रा राजाये त्रोण सर्खा भाग करया राणिवाय अपायसानना हाथ मां ग्रहुन करी ने कुर देवतामों ध्यान धरेशे तेवामा क्यात्री एक घीदावी कैकैना हाथ मांती पात्र जुट्वी ने उड़ी गयो राजाये कैकैने विजी राणिवाना भाग मांती तप करता अंजना देवी नी अंजलिवा मुकी दिदू तेने प्रसात तरीके ग्रहन करयो आथी अंजनाने गर्भ रहो ते हनमान जेनों जन्मत हयो